लक्षर पुलिस चौकी में जहरीला परदार्थ के सेवन से प्रशान धीमन नाम का एक युवक की मौत का मामला तूल पकड़ते नजरा रहा है। इवक के परीज हरों के साथ hai भाजपा कारेकर्ताver ने कोत्वाली पहुंचकर दिेने की कोशिश कीौ। द्वारा तहरीर एक्सेप्ट ना करने पर परिजन और भाजपा के कार्यकरता कोत्वाली परिशन में ही धरने पर बैठ गया घंटों तक चले हाई वोल्टेज ड्रामा के बाद पुलिस छेत्राधिकारी निहारी का स्वेमवाल मौके पर पहुंची और धरना दे रहे मृतक य परिलेग आये लेकिन इस्पेक्टर साब ने तहरी नहीं है इसलिए सब जिदने भार्जेंटा पार्टी के लोगते इना पता लगाए और फिर जो है स्यो मेडमाई उनके दुवारा तहरी हमारा मानने है कि इसकी जाच होनी चेहिए जाच मुझू भी सत्रता हुआना चाहि क्योंकि आप मुला गया था उसकी बड़ी संदेहा स्पति स्थिती में बत्ती हुई है और यह निकल कई बात की लड़के ने जहर खाया या उसे खिलाया गया तो हमारा जो पक्ष है वो यह था कि इसकी विस्तरत जाच की जाए निस्पक्ष जाच की जाए और हमारी तहरी जो इस विशे में दोशी लोग हैं उनके विपरीत जो उचित कानुनी कारवाई है वो बनती है वो उसके विद्ट की जाए इस प्रश्णकत विशे में